बड़ी खबर आपको दे रहे हैं मारपीट का वीडियो सामने आया है दो महिला और युवक के साथ मारपीट की गई है तेरे दिन पहले का मामला है मारपीट के आरोपियों पर अभी तक कोई कारवाई नहीं हुई है दो महिला और युवक के साथ मारपीट की गई है बड़ी खबर पलबल में मारपीट का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब बाइरल हो रहा है मामूली रंजिश पर वीडियो में कुछ युवक दो महिला और एक युवक को जम कर पीट रहे है बारदात के 13 दिन बाद इस पूरे मामूले का वीडियो सामने आया था वीडियो वाइरल होने पर अब पेडित पक्ष ने गुहार लगाई है पलिस कारवाई से असंतुष्ट पेडित युवक ने वीडियो को वाइरल कर न्याय की गुहार लगाई है मारपीट का ये वीडियो वाइरल हो रहा है दो महला और युवक के साथ मारपीट की गई है आपको बता दें कि पेडित पक्ष पुलिस की कारवाई से नाराज है जिसके चलते उन्होंने ये वीडियो वाइरल किया है और उसके जरीए अब न्याय की गुहार लगाई है पलवल से बड़ी खबर मारपीट का एक वीडियो सामने आया है पीडित पक्ष ने हिस वीडियो को वाइरल किया है दो महला और युवक के साथ मारपीट की गई है आरोपियों के खिलाफ अभी तक किसी भी तरह की कोई कारवाई नहीं और ये वीडियो आपको हम दिखा रहे हैं जो वीडियो लगातार वाइरल हो रहा है बेरहमी से पीटा जा रहा है दो योगों और महला को और पुलिस की कारवाई से असंतुष्ट है पेडितपक्ष उसका कहना है कि 13 दिन बीच चुके हैं इस मारपीट की घटना को कोई कारवाई पुलिस की तरफ से कोई एक्शन अभी तक नहीं लिया गया है जिसके चलते अब ये वीडियो वाइरल किया गया है और वीडियो के जरीए गोहार लगाई जा रही है कि न्याय मिले पेडितपक्ष को मारपीट के आरूपियों पर अभी तक किसी भी तरह की कोई कारवाई नहीं हुई है आप साफ देख सकते हैं दो मैला और एक यूअक जो है वो इस वीडियो में साफ नजर आ रहा है किस तरह से दिन दाहाडे सड़क पर ये इस वारदात को अंजाम दिया गया है इस घटना को अंजाम दिया गया है मारपीट की गई है सरयाम और लोग तमाशबीन बन कर देख रहे हैं कोई भी मदद के लिए आगे भी नहीं आ रहा है और अब पुलिस की भी कारवाई इस पूरे मामले में धीली और धुलमुल रवयाब पुलिस अपना रही है पिडित पक्ष का ये कहना है और अब पिडित पक्ष का कहना है कि उन्हें न्याय मिले ये वीडियो बारल कर न्याय की गुहार लगाई है दो महिला और एक युवक के साथ मारपीट की गई तेरे दिन पहले का मामला है आपको बता दें तेरे दिन बीच चुके हैं पुलिस को शिकायद दी गई लेकिन बावजूद इसके पुलिस की तरफ से कोई कारवाई इस पूरे मामले में नहीं की गई और अब मारपीट का ये वीडियो सामने आया है वीडियो में आप साफ देख भी सकते हैं किस तरह से मारपीट की गई है दिन की घटना है और भीडभाड वाला इलाफा लग रहा है कोई मारकेट ही नज़र आ रही है आसपास काफी भीडभाड दिखाई दे रही है तो सरयाम किस तरह से अपराध्यों के हौसले बुलंद हैं आप देख सकते हैं दिन दहाडे मारपीट की खटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है मारपीट का ये वीडियो अब सामने आया है हलां कि वीडियो में नजर आ रहा है कुछ लोग बाद में पहुँचते हैं दोनों पक्षों को अलग अलग करवाय जा रहा है तेरे दिन पहले का मामला है ये मारपीट की आरुपने उपर अभी तक किसी भी तरह की कोई कारवाई नहीं हुई है